Hello everyone, once again welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में शेयर करूंगी कुछ ऐसे परमानेंट फूलों वाले पौधे जिनकी कटिंग आप घर बैठे इस समय बहुत आसानी से और बिल्कुल फ्री में ग्रो कर सकते हैं। जितने भी पौधे आज की इस वीडियो में शेयर करूंगी ये सारे फूलों वाले पौधे बहुत आसानी से आपको आपके सराउंडिंग एरिया में, रोड साइड एरिया में मिल जाएंगे। इवन कि आप चाहें तो इन पौधों की कटिंग को किसी पड़ोसी से भी मांग कर अपने घर में ग्रो कर सकते हैं। इस समय बारिशों का मौसम चल रहा है तो इन पौधों की जो कटिंग है 10 से 12 दिन में आसानी से ग्रो हो जाती है। मेरी लास्ट फ्लावर plants cutting की वीडियो जो है वो आ, मैंने लगाई थी, आप चाहें तो उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। उसमें भी मैंने बहुत सारे फूलों वाले पौधों को कटिंग से लगाना जो है वो आपसे बताया है। तो वीडियो के आखिर तक ज़रूर बने रहें और वीडियो को लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, चंपा एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है। बरसात में इस पौधे की जो कटिंग है बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। ये जो पौधे होते हैं बहुत ही ज़्यादा रोड साइड एरिया में देखिए इनके बहुत बड़े बड़े ट्रीज़ आपको देखने को मिल जाएंगे, तो वहाँ से भी आप इन पौधों की कटिंग को लाकर फ्री में घर में ग्रो कर सकते हैं। जिस भी पौधे से कटिंग लें उस पौधे पर साफ फंजीसाइड या हल्दी जो है वो ज़रूर लगा दीजिए। इनकी जो ब्रांचेज होती है इनमें वाइट सैप निकलता है, तो कटिंग लगाने से पहले आप इनको तीन से चार घंटे की रेस्ट दे दीजिए या फिर चौबीस घंटे की रेस्ट भी दे सकते हैं। यहाँ पर ही आप देख सकते हैं मैंने इनकी कुछ चार कटिंग्स अपने मदर प्लांट से ली थी, इनको रेस्ट पे छोड़ा हुआ था। जैसे कि आप ये देख सकते हैं मैंने बहुत ही फाइन कट लेके एक पॉट में मैंने वेल ड्रेन मिट्टी में इनकी जो कटिंग्स हैं वो मैंने लगा दी थी। ध्यान रहे कि इनकी जो मिट्टी है बड़ी ज़्यादा सोगी नहीं रखना, हल्की सी मॉइस्चर जो बना रहे। और नेक्स्ट आप यहाँ पर ये देख सकते हैं मैंने इनकी चार कटिंग्स उस वाले पॉट में लगाई हुई थी। हालांकि बहुत ज़्यादा बारिशें हो रही थी जिसके कारण ये चार कटिंग जो थी मेरी ख़राब हो गई थी, लेकिन मैंने इनका जो ख़राब भाग था वो मैंने कट करके साइड पर कर दिया और छोटी छोटी सी कटिंग को इस वाले पॉट में मैंने दोबारा से इनको ग्रो करा है। अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं चार कटिंग्स लगाई थी जिसमें से तीन कटिंग्स रह गई थी। देखिए कितने अच्छे से इन पौधों की ग्रोथ जो है वो चल रही है। देखिए कितने अच्छे से इन पौधों की जड़ें जो हैं वो डेवलप हुई हैं। तो घर बैठे आपको ये पौधे खरीदने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ज़रूरत है आपको रोड साइड जाकर इन पौधों की कटिंग को लाकर घर में ग्रो करने की। बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। अब जैसे कि आप यहाँ पर ये देखिए इन पौधों की अच्छी ग्रोथ के लिए मैं इन्हें अलग अलग पॉट में जो है वो मैं शिफ्ट कर रही हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए ये थनबर्गिया का पौधा है, इसे नीली का पौधा भी कहा जाता है और इसमें ब्लू कलर के फ्लावर्स ब्लूम कर रहे हैं जो देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। बरसात के मौसम में मेरे इस पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। कुछ टाइम पहले ही मैंने इस पौधे को बिल्कुल हार्ड प्रून कर दिया था और देखिए अब इसमें फूल भी आ रहे हैं। ये पौधे की कटिंग अब टिप की कोई भी तीन से चार इंच की कटिंग जो है किसी भी वेल ड्रेन मिट्टी में आप लगा दीजिए, बहुत ही आसानी से सात से आठ दिन में इस पौधे की कटिंग जो है वो लग जाती है। हार्डली चालीस या पैंतालीस दिन के अंदर अंदर इस पौधे में फूल भी आप जो है वो देख सकते हैं। ये देखिए जो मैंने कटिंग्स लगाई थी बहुत अच्छी इसकी ग्रोथ भी चल रही है और अब इसमें फूल जो है वो भी खिल रहे हैं। तो इस समय बरसात में आप इस पौधे को भी कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, विंका के पौधे की कटिंग भी आप इस समय बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अभी जैसे बारिशें चल रही हैं तो मोस्टली क्या होता है कि विंका के जो पौधे होते हैं इनको पानी जो है बहुत ज़्यादा पसंद नहीं रहता है। मोस्टली ये पौधे जो होते हैं ओवर वाटरिंग से या फिर फंगस क्रिएट हो जाने से ये पौधे जो हैं बहुत जल्दी मुरझाने शुरू हो जाते हैं, बहुत जल्दी ख़राब होने शुरू हो जाते हैं। अभी समय है, बारिशें हो रही हैं तो आप इन पौधों को कटिंग से आसानी से ग्रो करके इनके भी नए नए पौधे जो हैं वो तैयार कर सकते हैं। नवंबर दिसंबर तक इन पौधों में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग जो है वो होती है। इन पौधों की कटिंग को ग्रो करने के लिए आप किसी भी मदर प्लांट से छोटी टिप की ढाई से तीन इंच की कटिंग को लेकर नीचे की लीव्स को हटा के आप कटिंग वाली जगह पे साफ फंजीसाइड या हल्दी लगाकर आप इन्हें किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए, सैंड में भी लगा देंगे, बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है और आठ से दस दिन में इनकी कटिंग में जड़ें भी बनना शुरू हो जाती हैं। तो ये पौधे की कटिंग आप इस समय आसानी से ग्रो कर सकते हैं। बस ओवर वाटरिंग का ज़रूर ध्यान रखें, ओवर वाटरिंग से ये पौधे बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। फ्रेंड्स, बरसात में आप चाहें तो गुड़हल के पौधे की कटिंग भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये जो मेरे पौधे आप देख रहे हैं ये मैंने टाइम टू टाइम कटिंग से ही ग्रो करे हुए हैं। देखिए कितनी अच्छी इनकी ग्रोथ चल रही है और ये देखिए कितने अच्छे इसमें फूल जो हैं वो खिल रहे हैं। तो ये पौधे की कटिंग आसानी से ग्रो कर सकते हैं। स्पेशली जो देसी वाला गुड़हल होता है फ्रेंड्स, वो दस से पंद्रह दिन में आसानी से ग्रो हो जाता है, क्योंकि अभी बरसात है, बरसात में कटिंग जो है बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाती है। आप चाहे तो इनकी कोई भी कटिंग पेंसिल साइज़ की लेकर आप पानी में भी डाल देंगे, बहुत आसानी से इनकी जड़ें जो है वो बन जाएंगी। और जब आपके पौधे एक्टिव हो जाएं, जड़ें मैच्योर हो जाएं, तब आप इसे किसी भी छोटे पॉट में वेल्डन मिट्टी डालकर आप अपनी कटिंग्स को शिफ्ट कर सकते हैं। कोशिश करें बड़े अधिक बारिशों वाली जगह पर इन्हें मत रखें और इसमें time to time neem oil का स्प्रे करते रहें, क्योंकि बरसात के मौसम में इसमें बहुत ज़्यादा मिलीबग का अटैक जो है वो देखा जाता है। तो उसके निवारण के लिए आप इन्हें सोपी वाटर से भी इनके पौधों को वॉश कर सकते हैं। इससे पौधे की ओवरऑल जो ग्रोथ है बहुत अच्छे से चलती रहेगी। फ्रेंड्स, अगला जो फूलों वाला पौधा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है चमेली। चमेली बेहद ही खूबसूरत एक परमानेंट फ्लावरिंग वाइन होती है। डिफरेंट डिफरेंट वेज में आप इन पौधों को लगा सकते हैं। एज ए वाइन के रूप में भी ग्रो कर सकते हैं। ट्रेलिस पर भी ये फूलों वाले पौधे बहुत ही सुंदर लगते हैं। इस पौधे की छोटी सी कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी पतली सी ब्रांच को कट करके इस वाले पॉट में जो है वो मैंने लगा दिया था। अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं हफ्ते भर में इसकी जो कटिंग है वो ग्रो हो जाती है। देखिए एक नन्ही सी आप इसको रूट रूट्स भी आपको दिख रही होगी। बहुत ही आसानी से ये पौधे जो हैं वो ग्रो हो जाते हैं और बारिशों में इन पौधों की ग्रोथ बहुत अच्छे से हो जाती है। जितनी आप इन पौधों की प्रूनिंग वगैरह करते जाते हैं उतने ही ये पौधे बुशी भी हो जाते हैं। जितने ज़्यादा ये पौधे बुशी होंगे उतने ही नंबरिंग ऑफ flowers आपको अपने पौधों पर देखने को मिलेगी। तो ये पौधे भी आप इस समय कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ब्रह्म कमल की कटिंग भी आप इस समय लगा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये एक परमानेंट सकुलेंट टाइप का फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसके फूल काफ़ी खूबसूरत होते हैं। ये पौधे हैंगिंग बास्केट में भी काफ़ी अच्छे लगते हैं।
और ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी मैंने कुछ पौधे की कटिंग इस वाले पॉट में मैंने लगा दी थी। आप इसको ब्रांच से भी ग्रो कर सकते हैं। इवन कि आप इनकी छोटी छोटी पत्तियों को कट करके किसी भी मिट्टी में या फिर रेत में लगा देंगे, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। आप कोशिश करें इनके पौधे हो चाहे कटिंग हो, आप इन्हें ब्राइट लाइट वाली जगह पर रखें। और इसके अलावा फ्रेंड्स, बारिशें जैसे चल रही हैं तो कोशिश करें इनको बारिशों के पानी से बचा कर रखें, यानी कि इनडायरेक्ट बारिशों वाली जगह पर रखें। ये पौधे बहुत ही खूबसूरत होते हैं। ये जो इनके जो फूल होते हैं वो लीव्स की साइड से जो है वो निकलते हैं और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। फ्रेंड्स, इस समय बरसात में आप टिकोमा फूलों वाले पौधे की कटिंग भी लगा सकते हैं। बहुत आसानी से इस पौधे की कटिंग 10 से 12 दिन में ग्रो हो जाती है। ये पौधा भी मैंने कटिंग से ही रेडी करा हुआ था। देखिए इसमें फूल भी आना जो है वो शुरू कर चुके हुए हैं। और ये देखिए, ये भी एक और पौधा है। इस पौधे को भी मैंने कटिंग से ग्रो करा हुआ था, लेकिन पीछे जी गर्मियाँ बहुत ज़्यादा तेज़ थी, जिसके चलते इस पौधे की जो लीव्स थी वो बिल्कुल बर्न हो चुकी थी। और अभी बारिशें हो रही हैं तो मैंने अपने काफ़ी पौधों को प्रूनिंग वगैरह जो है वो कर दिया, जिसमें इस पौधे की जो ग्रोथ है बहुत अच्छे से हो गई है, न्यू न्यू लीव्स भी आना शुरू हो गई है। तो आप भी इस समय इन पौधों को कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। पौधे बड़े ज़्यादा लेगी हो चुके हुए हैं तो उनकी आप थोड़ी सी कटाई छटाई करके आप इन पौधों को रख दीजिए, न्यू न्यू लीव्स आना शुरू हो जाएंगी। और इसके अलावा ये जो पौधे हैं जितने ज़्यादा बुशी होते हैं उतने ही ज़्यादा इसमें फूल जो है वो देखने को मिलते हैं। पूरा साल ये पौधे जो हैं फूल देते रहते हैं। तो बरसात एक बहुत ही सही मौसम होता है। इस समय आप चाहें तो जितने भी फूलों वाले पौधे हैं, स्पेशली जो परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है जिनकी ब्रांचेस हार्डवुड टाइप की होती हैं, उनकी कटिंग इस समय आप आसानी से लगा सकते हैं, हंड्रेड परसेंट चलेगी। इसके अलावा फ्रेंड्स ये देखिए, ये है रेन लिली का पौधा। और ये देखिए मेरे वाले पौधे में बीज जो हैं वो भी इस समय बन रहे हैं और अभी सही समय है। जितने भी आपके फूलों वाले पौधे हैं जिन पर बीज बन रहे हैं तो आप उनके बीज को कलेक्ट भी कर सकते हैं। दोबारा से भी आप इनके पौधों को बीज से, बल्ब से ग्रो कर सकते हैं। इन पौधों को प्रोपोगेट करने का सबसे बेस्ट भी होता है, या तो आप इनको बीज से, बल्ब से ग्रो करें, या फिर इनके जो पौधे बुशी हो जाते हैं आप उनको बल्ब से सेपरेट करके भी बहुत से प्लांट्स जो है वो मल्टीप्लाई कर सकते हैं। नीचे की जितनी भी लीव्स होती हैं फ्रेंड्स, स्पेशली जो पानी की वजह से गल जाती हैं, कोशिश करें आप इनकी लीव्स को हटाते चले जाएं। फ्रेंड्स, बोगनवेल पौधे की कटिंग को ग्रो करने के लिए हम पूरा साल इंतज़ार करते हैं, क्योंकि ये जो परमानेंट फूलों वाले पौधे होते हैं ना, जिनकी ब्रांचेस काफ़ी हार्ड होती हैं, इनको बहुत ज़्यादा समय लगता है। तो रेनी सीज़न में इनके हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स लेने के लिए आप इस समय इन पौधों को फ्री में ग्रो कर सकते हैं। अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी तीन कटिंग को कट करा है। नीचे के लिए इसको हटा के पेंसिल साइज़ की आप कटिंग ले लीजिए। कटिंग ना मोटी होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली होनी चाहिए। नीचे आप तिरछा सा कट लगाकर आप कटिंग वाली जगह पर साफ फंजीसाइड या हल्दी भी लगा सकते हैं, इससे फंगल इन्फेक्शन नहीं होता है। जल्दी जड़ें बनने के लिए आप रूटिंग हार्मोन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए, रेत में लगा दीजिए, बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। मैंने तीन कटिंग्स लगाई थी, जिसमें से एक जो है उसकी जड़ें बहुत अच्छे से डेवलप हो चुकी हुई हैं। जड़ें जब मैच्योर हो जाए तब आप किसी भी गमले में वेल्डेड मिट्टी डालकर अपने पौधों को शिफ्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, संध्या मालती फूलों वाले पौधे की कटिंग भी आप इस समय लगा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये एक परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है जिसकी कटिंग भी आसानी से लग जाती है और इवन कि ये पौधे बीज से भी आप इस समय तैयार कर सकते हैं। टाइम टू टाइम ये पौधे बहुत सारे बीज इन पर बनते रहते हैं और इवन कि इनके जो बीज होते हैं जिस भी पॉट में गिरते हैं आसानी से इनके नए नए पौधे अपने आप ही रेडी हो जाते हैं।
मैंने एक छोटी सी कटिंग इस वाले पॉट में डाली थी, देख सकते हैं वो कटिंग कितनी बढ़िया चल रही है, बहुत अच्छी उसकी ग्रोथ भी चल रही है और काफ़ी बड़ा भी हो चुका हुआ है पौधा। तो मैं इसकी कटिंग को निकाल के बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से इसकी जड़ें जो हैं वो डेवलप हो चुकी हैं। हालांकि इन पौधों को कटिंग से ग्रो करने में थोड़ा समय जो है वो ज़रूर लग जाता है। अब मैं इसे दूसरे वाले पॉट में जो है वो शिफ्ट कर रही हूँ। ये पौधे पूरा साल बहुत ही हैवी ब्लूमिंग देते हैं। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं जिसमें रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे आप सस्ते में भी लाकर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स इस समय आप जट्रोफा फ्लावरिंग प्लांट को भी आप आसानी से कटिंग द्वारा जो है वो ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ये फूलों वाला पौधा होता है जिसमें गुच्छों में फूल आते हैं और इनके जो फूल होते हैं वो लंबे समय तक अपने पौधों पर बने रहते हैं। और बेस्ट पार्ट ये है कि कटिंग से तो ये पौधे हफ्ते भर में जो है इनकी जड़ें जो हैं वो बन जाती हैं। जब भी पौधों की कटाई छटाई करें स्पेशली बरसात में, तो ब्रांचेस को आप फेंके मत, उनको किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए। इससे आप नए नए पौधे जो है बहुत आसानी से रेडी हो जाते हैं और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती। अपनी मदर प्लांट से मैंने इसकी तीन कटिंग्स को कट करके लाया। जब भी आप कटिंग्स को ग्रो करें, पेंसिल साइज़ की आप इसकी कटिंग बना लीजिए, नीचे की कुछ ही लीव्स आप हटा दीजिए और नीचे आप एक से दो नोड एरिया लेके किसी भी मिट्टी में लगा देंगे तो ये पौधे बहुत जल्दी ग्रो हो जाते हैं। मैंने जो कटिंग्स लगाई थी ये देखिए फ्रेंड्स, अब उनकी ग्रोथ कितने अच्छे से चल रही है। बारिशों की वजह से ये पौधे कितने हरे भरे जो हैं वो दिख रहे हैं। फ्रेंड्स इस समय आप चाहें तो श्रिम्प प्लांट को भी कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए बारिशों में मेरे पौधे की कितनी अच्छी ग्रोथ जो है वो चल रही है, इसमें ब्लूमिंग जो है वो भी हो रही है। तो ये पौधे भी आप कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी कटिंग को ग्रो करने के लिए कोशिश करें मेच्योर साइज़ की आप कटिंग ले लीजिए, पेंसिल साइज़ की ले लीजिए, ना ज़्यादा मोटी होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली होनी चाहिए। किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए, रेत में लगा दीजिए। इस समय इन पौधों की कटिंग आसानी से ग्रो हो जाती है और ये पौधे रेनी सीज़न से लेकर पूरी सर्दियों तक बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग करते हैं। इसकी जो देसी वाली वेराइटी होती है जिसमें रेड कलर के फ्लावर्स ब्लूम करते हैं, वो पौधे जो है वो किसी भी मौसम में लगा दीजिए, उनकी कटिंग बहुत आसानी से चल पड़ती है। लेकिन इन पौधों को कटिंग से ग्रो होने में थोड़ा सा समय जो है वो ज़रूर लग जाता है। फ्रेंड्स नेक्स्ट है मैक्सिकन हैदर प्लांट और ये भी एक श्रब प्लांट होता है जिसकी हाइट छोटी छोटी सी रहती है। आप छोटे छोटे कंटेनर में भी इनको ग्रो कर सकते हैं। छोटी छोटी टिप की कटिंग से आसानी से इनके भी नए नए पौधे जो हैं वो फ्री में बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं अपने मदर प्लांट से मैं इसकी छोटी छोटी कटिंग को ग्रो करके इनके भी प्लांटर जो है वो रेडी कर रही हूँ। तो ये पौधे पूरा साल फ्लावरिंग करते रहते हैं और मेरे गार्डन में इन ये पौधे जो है सर्दियों में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। काफ़ी हार्डी ये प्लांट होता है, इसकी कटिंग भी आठ से दस दिन में जो है वो ग्रो हो जाती है। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कटिंग मैंने जो है वो लगा दी हुई है। नेक्स्ट में इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए जो कटिंग्स मैंने लगाई थी फ्रेंड्स वो उनकी ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है। तो एक कटिंग को मैं बाहर निकाल के भी बताती हूँ। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं इनकी कितनी अच्छे से इन इनकी जो कटिंग है उनकी जड़ें जो है वो बन चुकी हैं। तो आप भी इसी तरह से कर सकते हैं, घर बैठे आप ढेरों पौधे कटिंग द्वारा जो है वो रेडी कर सकते हैं।
फ्रेंड्स नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग को ग्रो करके आप इस टाइम बहुत सारे पौधे फ्री में बना सकते हैं वो है हमारा लेंटेना फ्लावरिंग प्लांट। ये पौधा थोड़ा सा टॉक्सिक रहता है बट बहुत ही प्यारे प्यारे इसके छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं। आप चाहें तो छोटे कंटेनर में भी इनको कटिंग द्वारा ग्रो करके इनके फ्री के plants बना सकते हैं। इनमें बहुत ही हैवी फ्लावरिंग होती है और आजकल इसकी बहुत सारी रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे भी आपको नर्सरी में बहुत ही मिनिमम प्राइस में पैंतीस चालीस रुपये तक मिल जाएंगे, जिसे आप छोटे छोटे कंटेनर में ग्रो कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने आपसे बहुत सारे खूबसूरत परमानेंट फूलों वाले पौधों को कटिंग से लगाना बताया है। इन पौधों की कटिंग बरसात में बहुत आसानी से और हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स के साथ जो है वो ग्रो हो जाती है। अभी भी मौका है, अगर आपने इन पौधों को कटिंग नहीं लगाई है तो फटाफट से लगा लें, ये पौधे की कटिंग बहुत जल्दी ग्रो हो जाती है। आई होप आज की वीडियो सबके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो please do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you friends, stay blessed and bye bye.